Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट देख लेते हैं बेटा। इस क्वेश्चन में क्या करना है, हमने कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से अपने रूट्स फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम स्टेटमेंट देख लेते हैं क्या है। Four x square plus four root three x plus three equal to zero. सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होता है बेटा, जो भी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उससे पूरी टर्म को क्या करेंगे, पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर लेते हैं। तो इसको क्या लिखेंगे, डिवाइड बाय, किससे डिवाइड करेंगे बेटा, फोर से, क्योंकि फोर कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर का। अब इसको फोर से डिवाइड किया तो क्या होगा, four x square by four plus four root three x by four plus three by four equal to zero by four करेंगे तो कोई वैल्यू नहीं आएगी, वो भी क्या रहेगी, सेम जीरो। फोर से फोर कैंसिल, ये भी फोर से फोर कैंसिल। तो इक्वेशन जो आ गई हमारे पास क्या आ गई, x square plus root three x plus three by four equal to zero. अब क्या करना होता है, जो भी हमारी कांस्टेंट टर्म है उसको क्या करना है, राइट हैंड साइड लेके जाना है। तो क्या आ गया, x square plus root three x equal to minus का three by four. I hope ये क्लियर होगा आपको स्टेप, हर क्वेश्चन में यही करना है। अब क्या करना है, जो x का कोफिशिएंट है उसको क्या करना है, हमें हाफ कर देना है। हाफ कैसे होगा, x का कोफिशिएंट क्या है, रूट थ्री, इसको हाफ करने के लिए क्या करेंगे, टू से डिवाइड, तो क्या बन गया, root three by two. I hope ये क्लियर होगा आपको। और क्यों डिवाइड करते हैं उसके लिए आप क्या कीजिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट देखिए, वहाँ पे मैंने डिफाइन किया है। हर क्वेश्चन में अगर मैं बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी बेटा, तो वहाँ से आप एक बार क्वेश्चन फर्स्ट को दोबारा से रीड करेंगे तो आपको पता लग जाएगा टू से क्यों डिवाइड करते हैं। अब क्या करना है, जो रूट थ्री बाई टू आया है उसके स्क्वेयर को क्या करना है, उसके स्क्वेयर को दोनों साइड ऐड कर देंगे, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी। तो क्या आ जाएगा, x square plus root three x plus root three by two का स्क्वेयर ऐड कर दिया, और इधर भी माइनस थ्री बाई फोर में रूट थ्री बाई टू का स्क्वेयर ऐड कर दिया। अब दोनों साइड एक जैसी टर्म ऐड कर देंगे तो इक्वेशन पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे देखेंगे x, जो x का कोफिशिएंट है उसके आगे क्या है, पॉजिटिव, तो पॉजिटिव का फॉर्मूला बनेगा x प्लस स्क्वायर वाली टर्म से x उठा लिया, यहाँ भी स्क्वायर वाली टर्म से क्या ले लिया, रूट थ्री बाई टू, इसका whole square is equal to minus का थ्री बाई फोर, थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो क्या आ जाएगा प्लस का थ्री और टू का स्क्वायर बेटा फोर, थ्री बाई फोर से थ्री बाई फोर कैंसिल, तो x plus root three by two का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आ गया, जीरो, तो x plus root three by two is equal to क्या आ गया, जीरो। तो इसके फैक्टर्स क्या आ जाएंगे, x इक्वल टू, इसको राइट हैंड साइड लेके गए तो माइनस का root three by two, x की वैल्यू आ गई माइनस का रूट थ्री बाई टू। अब जो पावर थी x की वो क्या थी, टू थी, तो इसके टू फैक्टर होंगे, एक फैक्टर ये है तो दूसरा फैक्टर भी क्या होगा, सेम होगा, x इक्वल टू माइनस का रूट थ्री बाई टू।
ये दोनों क्या आ गए हमारे पास इसके फैक्टर। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए फोर्थ पार्ट और देख लेते हैं। इसमें जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो क्या है, two x square plus x plus four equal to zero. अब इस क्वेश्चन में क्या है, एक्स का कोफिशिएंट टू है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू है, तो टू से डिवाइड करेंगे तो क्या लिख देंगे, डिवाइड बाय टू। आप एक मेथड और बता देता हूं मैं थोड़ा सा, अगर मान लो इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन लगती है तो सर डिवाइड करने से पहले क्या करेंगे, कांस्टेंट टर्म को राइट हैंड साइड ले जाएंगे, पहले ही ले जाते हैं या फिर इसकी तरीके से भी कर सकते हो। तो क्या हो जाएगा, two x square plus x equal to minus four. अब डिवाइड कर लेंगे, टू से डिवाइड किया, सेम बात है वैसे तो, टू से टू कैंसिल, यहाँ पे क्या आ गया टू टू जा फोर, तो इक्वेशन क्या आ गई, x square plus x by two equal to minus two. या तो पहले ही कांस्टेंट टर्म को राइट हैंड साइड ले जाओ या बाद में ले जाओ। अब क्या करना है, एक्स के जो कोफिशिएंट है क्या है वन बाई टू, इसका हाफ करेंगे। हाफ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा वन बाई फोर। हाफ का भी हाफ क्या होता है वन बाई फोर। अब वन बाई फोर के स्क्वायर को दोनों साइड क्या कर देंगे ऐड, तो यहाँ पे क्या आ गया x square plus x by two plus one by four का square is equal to minus two plus one by four का स्क्वायर। आई होप ये क्लियर होगा आपको। यहाँ पे क्या बन गया फॉर्मूला, एक्स स्क्वायर और एक्स का कोफिशिएंट क्या गया पॉजिटिव है तो पॉजिटिव, एक्स स्क्वायर से एक्स लिया और इस स्क्वायर वाले से वन बाई फोर लिया, ये हमारा आ गया formula is equal to minus का टू प्लस वन बाई फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। इसका क्या लेंगे अब LCM, x plus one by four का square is equal to sixteen से सिक्सटीन को वन से डिवाइड किया सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा माइनस का थर्टी टू प्लस सिक्सटीन को सिक्सटीन से डिवाइड किया वन, वन वन जा वन, तो क्या आ गया माइनस का थर्टी वन बाई सिक्सटीन। तो x plus one by four is equal to क्या हो जाएगा, स्क्वायर उधर जाएगा तो under root minus thirty one by sixteen. अब नेगेटिव का हम रूट फाइंड आउट नहीं कर सकते, ये इमेजिनरी पार्ट हो गया। या आप इलेवेंथ क्लास में जाके पढ़ेंगे कि माइनस का रूट कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे लिखा जाता है। यहाँ पे आप इसका रूट फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, square of any number can not be negative, क्योंकि नेगेटिव आएगा वो हो नहीं सकता। अब क्या करेंगे, यहाँ पे क्या लिख देंगे, so there is no real root for x which satisfy the given equation. तो यहाँ पे कोई भी रूट ऐसा एग्जिस्ट नहीं करेगा जो कि हमारी गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई कर सके। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.